नमस्कार स्टूडेंट्स, जैसा कि हमने पहले बता चुके हैं आपको कि Employability Skills के कुछ प्रश्न सेकेंड ईयर के सीबीटी परीक्षा में पूछे जाएंगे। जो टू ईयर ITI कोर्स के स्टूडेंट्स हैं, बहुत जल्दी जो अपनी सीबीटी परीक्षा देने वाले हैं सेकेंड ईयर की, तो सेकेंड ईयर की जो Entrepreneurship स्किल के प्रश्न पूछे जाएंगे उसमें एक टॉपिक Entrepreneurship Skills भी एक टॉपिक है। एंटरप्रेन्योरशिप का अर्थ होता है उद्यमिता, मतलब ऐसी एबिलिटी जिसमें व्यक्ति स्वयं का कार्य करने की इच्छा रखता हो, उसमें वो स्किल्स हो, उसे Entrepreneurship Skills कहते हैं। तो ऐसे व्यक्ति को हम एंटरप्रेन्योर कहते हैं और उसके अंदर जो ऐसी एबिलिटी होती है उसको Entrepreneurship Skills कहते हैं। तो इस वीडियो में हम Entrepreneurship Skills से संबंधित कुछ प्रश्नों को हम आपके साथ सॉल्व करने का प्रयास करेंगे और इसके लिए हमने आपको बता दिया कि हमने किस वेबसाइट को चुना है। वेबसाइट का नाम आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, I T I fifty dot com. इस इस वेबसाइट को ड्यू क्रेडिट देना चाहिए क्योंकि इन्होंने बड़ी मेहनत की है। सेकेंड ईयर के ITI स्टूडेंट्स के जो जो Employability Skills के प्रश्न आएंगे उसमें किस प्रकार के प्रश्न आ सकते हैं उसको दर्शाया गया है इनकी वेबसाइट पर। तो Entrepreneurship Skills के पहले वीडियो को हम शुरू करते हैं, इसमें 10 प्रश्नों को हम प्रयास करेंगे सॉल्व करने का। तो सबसे पहले हम इस पे हमने क्लिक किया, आगे हम देख लेते हैं पहला question. An important aspect of being a successful entrepreneur is, एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर यानी एक सक्सेसफुल उद्यमी बनने के लिए क्या महत्वपूर्ण एस्पेक्ट होना चाहिए? पहला, हैविंग एन एंटरप्रेन्योरियल माइंडसेट, उसमें उद्यमिता संबंधी माइंडसेट, सोच होनी चाहिए ऐसी, मेरे हिसाब से पहला सही आंसर है। फिर भी हम दूसरा, तीसरा और चौथा आंसर भी पढ़ेंगे ताकि हम समझ सकें, क्योंकि कई बार एक से ज्यादा उत्तर भी सही होते हैं। तो सेकंड है अर्निंग मनी, एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर क्या केवल पैसा कमाने के लिए उसके दिमाग में होगा? नहीं, गलत है, ये नहीं होना चाहिए। तीसरा, सर्विंग द सोसाइटी, केवल सेवा भाव रखने वाला वो भी सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर नहीं हो सकता, क्योंकि एंटरप्रेन्योर शब्द बिजनेस से संबंधित है और बिजनेस में व्यापार यानी कि सेवा तो जरूरी है, बट साथ में पैसा भी अर्न करना जरूरी होगा बिजनेस में, तभी वो सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर कहलाएगा। और चौथा, expanding to as many markets as possible, यानी निरंतर एक्सपैंड करता रहे अपना बिजनेस, वो भी सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर नहीं कराएगा। उसका important aspect of being a successful entrepreneur is, सबसे पहला चॉइस हमारे हिसाब से सही है, हैविंग एन एंटरप्रेन्योर एंटरप्रेन्योरियल माइंडसेट, उसमें उद्यमिता संबंधी सोच होनी चाहिए। नेक्स्ट, देखिए, Entrepreneurship Skills क्यों आपके उस प्रकार के क्वेश्चंस क्यों पूछे जाएंगे? क्योंकि जब आप ITI कर लेंगे तो या तो आप जॉब करेंगे या आप स्वयं का काम शुरू करेंगे। तो स्वयं का जब कार्य शुरू करेंगे तो उसे कहेंगे एंटरप्रेन्योरशिप, और आप ऐसे व्यक्ति कहलाएंगे एंटरप्रेन्योर जिन्होंने स्वयं का कार्य शुरू किया है। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन पे आ जाते हैं, knowing what you are good at, यानी ये समझना कि आप किस में अच्छे हैं, and what you need to improve on, और ये समझना कि आप में किस चीज में इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है, इस is the quality of, मतलब ये किस प्रकार की क्वालिटी है जिसमें व्यक्ति को अपने, अपने पॉजिटिव, अपने उसमें किस चीज में अच्छा है वो समझे और वो किस चीज में उसको इंप्रूव करना है वो समझ में आए, कि किस प्रकार की क्वालिटी कहलाती है। पहला चॉइस है सेल्फ अवेयरनेस, मेरे हिसाब से ये बिल्कुल सही है, because स्व आकलन होना, स्व आकलन उस क्वालिटी को कहते हैं जिसमें व्यक्ति को ये पता होता है कि मैं किस में अच्छा हूं और मुझे किस, किस चीज में मुझ में कमी है। तो ये होना चाहिए मेरे हिसाब से आंसर। फिर भी हम बाकी के तीन चॉइसेस को भी पढ़ेंगे। बी है सेल्फ बिलीफ, आत्मविश्वास, नहीं ये गलत आंसर होगा। तीसरा इंडिपेंडेंट डिसीजन मेकिंग, यानी कि स्वतंत्र रूप से निर्णय लेने की शक्ति, ये भी ऊपर दिए गए क्वेश्चन के लिए फिट नहीं बैठता, तो सी आंसर भी गलत होगा। डी ग्रिट, ग्रिट क्या होता है मैं आपको यहां समझा दूं। ग्रिट का अर्थ होता है करेज या दृढ़ निश्चय या कठिन कार्य को जारी रखने का दृढ़ निश्चय। फेलियर या नहीं होने के, कोई कठिन कार्य मान लो नहीं हो पा रहा किससे, फिर भी किसी व्यक्ति में यदि दृढ़ निश्चय है उस कार्य को करने का तो उसे ग्रिट कहते हैं। तो ग्रिट भी इस क्वेश्चन का सही आंसर नहीं लग रहा, तो जैसा मैंने आपको बताया ए आंसर इसका सही होना चाहिए हमारे हिसाब से। ए है सेल्फ अवेयरनेस यानी स्व आकलन। Next third question, taking decisions, taking decisions on your own, अपने आप निर्णय लेने, लेने की शक्ति, आफ्टर केयरफुल थिंकिंग, ठीक से सोच विचार कर निर्णय लेने की शक्ति, किस, इस क्वालिटी को क्या कहा जाता है? About them is the quality of, इस क्वालिटी को क्या कहा जाता है? तो स्वयं चीजों को समझ के निर्णय लेने की शक्ति किस चीज को कहते हैं? हम दोबारा से पढ़ते हैं चारों चॉइसेस। पहला सेल्फ अवेयरनेस, जैसा ऊपर हमने आपको समझाया सेल्फ अवेयरनेस का होता है आत्म आंकलन, तो नहीं उसको नहीं कहते। सेल्फ बिलीफ, आत्मविश्वास, उसको भी नहीं कहते। तीसरा इंडिपेंडेंट डिसीजन मेकिंग यानी कि स्वतंत्र निर्णय लेने की शक्ति, यह बिल्कुल सही है। जो ऊपर का क्वेश्चन दिया गया थर्ड क्वेश्चन, उसका आंसर मेरे हिसाब से सी होना चाहिए। डी इसलिए नहीं होगा ग्रिट, क्योंकि हम समझा चुके हैं कि ग्रिट का अर्थ होता है करेज, यानी करेज या दृढ़ निश्चय या कठिन कार्यों को जारी रखने की इच्छा शक्ति। तो थर्ड क्वेश्चन का आंसर हमारे हिसाब से सी होना चाहिए। Next fourth question, grit means. हमने आपको पहले भी समझा दिया है ग्रिट का अर्थ क्या होगा, तो हम पढ़ लेते हैं चारों चॉइसेस को। Taking decision on your own after careful thinking about them, गलत, ये नहीं होगा। Knowing what you are good at, आप किसमें अच्छे हैं और आपको किसमें इंप्रूव करना है, ये भी नहीं होगा। Third C, working hard to achieve your goals, अपने गोल्स, अपने टारगेट को अचीव करने के लिए वर्क, हार्ड वर्क करना, and not giving up when you face failure, और छोड़ना नहीं उसको, दृढ़ निश्चय रखना अगर फेलियर होता है उसके बावजूद। तो जैसा मैंने समझाया कि ग्रिट का अर्थ बिल्कुल सही है, ये सी होगा। चौथा भी पढ़ लेते हैं, believing that you can achieve whatever you decide, believing that you have the ability to achieve your dreams, नहीं, इसको हम विश्वास, आत्मविश्वास कहेंगे चौथे चॉइस के अर्थ को। तो ग्रिट का अर्थ सी होना चाहिए, दृढ़ निश्चय, किसी कठिन कार्य को कंटिन्यू करते रहें फेलियर होने के बावजूद। पांचवा क्वेश्चन पे आ जाते हैं, what are the important elements to remember while doing a customer survey. Customer survey नाम आपने सुना होगा कि हर कंपनी कस्टमर्स का सर्वे कराती है, अपने ग्राहकों के बीच में एक सर्वे कराती है। तो क्या इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं जो याद रखने चाहिए कस्टमर सर्वे के दौरान, इस क्वेश्चन का अर्थ ये है। अब चारों चॉइस पढ़ लेते हैं। पहला चॉइस है, पहला उत्तर ए है टॉक एंड टॉक मोर, सिर्फ बोलते रहो, तो गलत है, कस्टमर सर्वे में केवल बोलना उचित नहीं होता। दूसरा टॉक एंड लिसन, बोलो और सुनो, ये कुछ हद तक ठीक लग रहा है, फिर भी हम थर्ड चॉइस पढ़ेंगे। लिसन, ऑब्जर्व एंड लर्न, यानी सुनो, ऑब्जर्व करो, देखो और सीखो। लर्न मतलब सीखो। तो मेरे हिसाब से सी बिल्कुल फिट बैठता है इसके लिए, क्योंकि जब सर्वे करने जाएँगे तो बोलना नहीं चाहिए, बोलना कम, सुनना, ऑब्जर्व करना, देखना और लर्न करना, समझना। क्योंकि आप सर्वे करवाती है कोई कंपनी समझने के लिए कि कस्टमर का उसके प्रोडक्ट या सर्विस के लिए रिएक्शन क्या है। और चौथी चॉइस है लिसन एंड ऑब्जर्व, सुनो और देखो। तो मेरे ख्याल से सी ठीक होना चाहिए, बिकॉज लर्न, लर्न मिसिंग है चौथे में, सीखना भी जरूरी है, तभी तो कस्टमर सर्वे का, का उपयोग होगा, कभी तो वो उपयोग में आएगा। नेक्स्ट सिक्स क्वेश्चन देख लेते हैं। What factors must one consider before finalising a business idea. किसी भी बिजनेस आइडिया को फाइनल करने से पहले क्या-क्या फैक्टर कंसिडर करने चाहिए, इस क्वेश्चन का अर्थ ये है। पहला, माई इंटरेस्ट, कि मेरी रुचि किसमें है।
दूसरा market need and demand, market की क्या नीड है और क्या डिमांड है मार्केट में। तीसरा, क्या आपके मन में जो आइडिया चल रहा है बिजनेस आइडिया, वो किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा? If the idea solves a problem. मेरे हिसाब से ये तीनों सही हैं। किसी भी बिजनेस आइडिया को फाइनल करने से पहले ये तीनों चीज दिमाग में रहनी चाहिए। तो D all the above answer होना चाहिए इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट सातवां question, what is a business value offering? Business value offering किसे कहते हैं? तो पहला है इसका choice the value of money, दूसरा value that the business idea creates for customers, how it makes its customers lives better, तीसरा the price of the product और सर्विस, चौथा नन ऑफ द अबव। देखिए बिजनेस वैल्यू ऑफरिंग, इसका सही आंसर बी होगा कि बिजनेस वैल्यू ऑफरिंग, कि वो बिजनेस की क्या वैल्यू ऑफर कर रहा है आपके कस्टमर को, यानी आपके कस्टमर की वो लाइफ को किस प्रकार से बेटर कर रहा है, उसको कहते हैं बिजनेस वैल्यू ऑफरिंग। तो बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट आठवां question, what is a prototype? Prototype क्या होता है? प्रोटोटाइप को हिंदी में कहते हैं प्रतिकृति या रेप्लिका। किसी भी चीज को जब बनाती है कोई कंपनी, कोई नया बिजनेस शुरू करती है, तो सबसे पहले उस प्रोडक्ट को एक बार बना के देखती है। पहला प्रोडक्ट या उसका जो पहला प्रोडक्ट होता है उस, वो उस, वो उसकी प्रतिकृति कहलाती है, उसको प्रोटोटाइप कहते हैं। तो चारों चॉइस पढ़ लेते हैं। The business idea, typing the product service in the business plan, selling the product, the first version of the product oblique service. तो बिल्कुल सही है, डी आंसर होना चाहिए। प्रोटोटाइप पहला वर्जन उस प्रोडक्ट का होता है जो प्रोडक्ट कंपनी बनाने का प्लान कर रही है। नेक्स्ट, फीडबैक इज, फीडबैक क्या होता है? फीडबैक आपने कई बार ये शब्द सुना होगा कि फीडबैक किसे कहते हैं। फीडबैक चारों चॉइस पढ़ लेते हैं पहले हम। Collecting information about the reaction to an idea, बिल्कुल सही है, मेरे हिसाब से ए सही है कि हम इंफॉर्मेशन जब कलेक्ट करते हैं अपने आइडिया के संबंधित तो उसको फीडबैक कहते हैं। B, telling the business idea to the customers, customers को बिजनेस आइडिया बताना, ये फीडबैक नहीं होता। बताना फीडबैक नहीं होता, जबकि लोगों से राय लेना फीडबैक होता है। C, asking the customers to buy a product, अपने प्रोडक्ट को खरीदने के लिए कहें कस्टमर को, वो फीडबैक होता है? नहीं होता। कस्टमर से जानकारी एकत्रित करना फीडबैक कहलाता है। और D none of the above, तो इसका आंसर ए होना चाहिए। लास्ट टेंथ क्वेश्चन इस वीडियो का, अ सुपर टीम इज, पहली चॉइस है group of super heroes, B your employees in your business, C group of entrepreneurs who have similar business interest और कस्टमर्स, और चौथा all the local entrepreneurs with the same idea. देखिए सुपर टीम कहते हैं जब एक ग्रुप ऑफ एंटरप्रेन्योर्स को कहते हैं, इसका आंसर सी सही है। एक ग्रुप ऑफ एंटरप्रेन्योर्स जिनके सेम बिजनेस आइडिया हो, बिजनेस इंटरेस्ट हो और उनके सेम कस्टमर्स हो, उसको सुपर टीम कहा जाता है।
तो ये 10 क्वेश्चन आपको हमने इस वीडियो में दिखाए। Entrepreneurship Skills का एक दूसरा वीडियो और हमारी वेबसाइट पे अभी लोड होगा, जिसमें हम अगले 10 प्रश्न जो इस वेबसाइट पे दिए गए हैं Entrepreneurship Skills से संबंधित, वो भी आपके साथ हल करने का प्रयास करेंगे। उससे पहले हम क्विज को सबमिट करके देखते हैं कि इसमें हमारे द्वारा दिए गए उत्तर कितने सही हैं और कितने गलत हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमने जो आपको प्रश्न उत्तर जो सॉल्व किए वो दसों के दस सही हैं। तो आप यदि ITI नहीं कर रहे हैं और किसी को जानते हैं जो सेकेंड ईयर की सीबीटी परीक्षा जल्द देने वाला है, तो उस तक ये वीडियो का लिंक जरूर पहुंचाएं। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको निरंतर इस प्रकार के वीडियोस मिलते रहें। Thank you.